मैंसेल्फ नमीशा सिंग मैं लखनाव से आई हूँ और मुझे बच्पन से ही माइग्रेन का प्रॉब्लम है और मैंने बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाया है मैंيرة सार्टिंग मैंने डिखाया डॉक्र महाजand को उन्होंने कई भार मैंना CT स्कैन कराया MRI कराया उसमें कुछ नहीं निकला उसके बाद उन्होंने बहुत सारी दवाईयां दी हैं उससे भी कुछ फायदा नहीं हुआ और उसके बाद मैंने लखनौ में KGMC के जो प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर जीजी अगरवाल, उनको मैंने दिखाया, उन्होंने भी MRI, काफी सारे टेस्ट, EEG वगर सब कुछ करवाया मेरा, बर कुछ भी नहीं हुआ उससे भी, फाइनली मैंने सोचा मैदानता में दिखाने के लिए डेली में, तो वहाँ पे डॉक्टर आत्मा नाम मुझे मिले थे, उन्होंने भी मेरा CT स्कैन कराया, MRI कराया, शॉक ट्रीक्मेंट भी दिया इवन उन्होंने, और उसके अलावा मुझे साइक्याटरिस्ट के पास भी भी इसके लावा लखनौ में मने नूर मंजिल में भी उन्होंने रेक्मेंट किया हुझे, वहाँ पे डॉक्टर्स कह रहे थे कि आप अपनी बेटी को दस दिन के लिए हाँ छोड़ दीजे, कोई ना मिले इन से, and finally she will be alright, लेकिन मेरी ममा डर रही थी, और उनने ऐसा नहीं किया तो finally मेरे जीजा जी ने मुझे बताया कि मुझे रुद्रपूर में आके डॉक्टर अभिषेग गुपता को दिखाना चेहे, and I'm very thankful to him, वो बहुत अच्छे डॉक्टर है, और मेरा जो माइगरेन का प्रोब्रम है, बहुत बहुत कम हो गया है, और मुझे पास पहली बार आ मेरा प्या आई हूं, और I'm totally alright, medicines, and medicines भी बहुत कम दी उन्होंने, और मतलब तोपर की तो medicine है ही नहीं, सुबह की और शाम की medicines लेनी होती है, and बस बहुत अच्छा है सब कुछ,